दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आपका हिंदी मीडियम के सबसे नमबरन चनल सुभम क्लासेश पर दोस्तों अगर आप क्लास्टर के स्टूडेंटो तो सबसे ज्यादा स्कोरिंग चैप्टर और सबसे ज्यादा इजी चैप्टर चैप्टर नमर 14, 15 और 16 के टॉप 10 ऐसे सबसे चैप्टर से आपको प्लस मिल सकता है सिर्फ आपको 10 कोशन अच्यार करना है तो आप से रिक्वेश्ट करूंगा और इस 10 कोशन को तयार करने से पर चार कंडिशन है यह चार कंडिशन कौन-कौन-कौन-से है सबसे पहली बात कि जो लाऊंग कोशन इसमें में बताऊंगा लाउंग कोशन को एक फिर चार तरीकें dog को पूछन को तीन चार तरीके से घूमा ऑपके पूश्टा है तो सबसे पहली बात कौश्टन सेयम रहता है सिर्फ उसका पूछने का तरीका अलग हो जाता है तो जो बच्चे साही से नहीं पढ़ते हैं, वो confused हो जाते हैं, तो आपसे request है, जो मैं question बताऊंगा, उन्हें ध्यान से पढ़ना, ताकि इसी question को थोड़ा गुमा के पुछे, तो आप confused ना होना, जो question मैं बताऊंगा, अगर आप इसको तयार करें, तो आपके लगबग इस chapter के सभी question तयार हा जाएंगे, ठीक है, और दूसरी बात, ये chapter number 14, 15 और 16 के लगूत्री प्लस दिरगूत्री question है, ठीक है, मैं next 4 video बनाऊंगा, जिसमें chapter number 1 से, chapter number 13 तक के question आपको बताऊंगा, ठीक है, तो आपसे request चैनल को subscribe को जरूर रखना, तीसरी बात, अगर आपको इन सभी question का answer चाहिए, आपको chapter wise सभी subject के notes चाहिए, आप practice set चाहिए, और most important question चाहिए, तो आप हमारा crash score जोइन करते हैं, इसकी fees मात 500 रुपे है, दिसमबर से फरवरी तक अगर आपको जोइन करना है, तो हमारे WhatsApp नमबर पर contact कर सकते हैं, और इन सभी question का answer, आपको description में एक link मिलेगा, chemistry के सभी video यहां देखे, उसपे आप click करोगे, तो आपको सभी chapter के, आपको NCRT के video मिल जाएंगे, दूसरा आपको final shot मिलेगा, जैसे एक chapter को एक ही video में गंटे मैंने खतम किया है, तो आपको final shot देख लोगे, तो आपको यह सारे question लग जाएंगे, ठीक है, तो कि आज की सुड़ जो चोटे रड़ों में जल अबड़ित नहीं हो सकते हैं, मोनो सक्राइट कहलाते हैं, इस टाइप के छोटे-छोटे question होते हैं, ठीक है, आप इनको जरूर तयार करना है, जैसे star तथा glucose में दो अंतर बताएं, तो starch में आप लिख सकते हो कि starch पहली विलियंग के साथ गर्म क बनाता है, जबकि जो आपका glucose रहता है वो बनाता है, defer थक है, issues श्ताइप के छोटे-छोटे question है इनको आपको खुद से तयार करने पड़ेइंगे, ठीक है, यह जो दस question में बताउँगा, इनको तयार करने ही और जो भी आपके question में फ्रती छोटे-छोटे question है, ठीक है, उन जो कोश्ये स्वायोन जोफ्तिक को ना पूरती रुदियमे सकते हैं तो पूरती रुदिये में चाते हो हैं отвеч आपत जिवाडूों के वृद्धी को रोकते हैं या इने जड़ से समाप कर देते हैं या प्रती जैविक कलाते हैं ठीक है तो इस टाइप के जो छोटे छोटे कोश्चन होंगे मैं आपसे रिक्वेश्च करूंगा आप इन टाइप कोश्चन अपने कोश्चन बैंक NCRT चलू त्या कोश्चन है प्रोटीन के मुख स्रोथ या माना शरीर के लिए इसकी उपयोगिता लिखे ठीक है आपको बताना है प्रोटीन के मुख स्रोथ क्या होते हैं साथ में आपको बताना है माना शरीर के लिए इसकी उपयोगिता लिखे तो मुख स्रोथ कौन कौन सो होता है दूद के question पूछेंगा तो तीन मार्क से पूछेगा ठीक है दूसरा question पूछेगा glucose तथा fructose में विभेद लिखी है अंतर लिखे ठीक है और अंतर तो DNA तथा RNA में भी पूछ सकता है और glucose तथा सुक्रोज में भी पूछ सकता है ठीक है तो आप इस type के तीनो question को आपको देखने है ठीक है DNA रठा RNA में अंतर भी देख लेना अगर आपको full marks चाहिए ठीक अगर आपको 40 पचा चाहिए तो इस type के question त्यार करो लेकिन अगर full marks चाहिए तो इस type के इतने भी question related बन सकते है आपको surety चाहिए तो आपको मैं जूच टाइप के question बता रहा हूं आपको सभी question क्यार करने पड़ेंगे ठीक है fourth question जो पूछेगा monosacrite यथा dyesacrite की परिवासा और प्रतियक का एक उधरण देजे पाचवा question जो इस chapter का सबसे most important question है उस रासायनिक समिक्रण का उलेक कीजिए जिससे ग्यात होता है कि glucose में 5 hydroxyl समू फस्तित होता है यह question पूछेगा ता आपको 5 mark से पूछेगा और जैवडू से एक 5 नमबर question आना तो आपको इस question को जरूर त्यार करना ठीक है उस रासायनिक समिक्रण का उलेक कीजिए जिससे ग्यात होता है कि glucose में 5 hydroxyl समू उपस्तित होता है ठीक है तो यह 5 question आपको जैवडूस त्यार करने है अब जो आपको बहुलक से त्यार करने है बहुलक से आपको मैंने कहां उपयोग होता है आपको दोनों तीनों लिखना है ठीक है दोनों पॉलियमाइड पॉलिस्टर और फिनाल फार्मल डियाइड बहुलक ठीक है और यहीं पर जो साथवा question इसमें से पूछता है ब्यूना एन यह सबसे सब्सक्राइब को समझाज़ं साफनगे को समझाई या पिर मिलख्यत को समझाई धनात्म सब्सक्राइब और रिडात्मक अपमाज़ ठीक है यह तीन कोश्चन आपके देनिक जीयन में रसायन के सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट है इधर आपके बहुलक के और यह 5 कोश्चन सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके जयवड़ू के ठीक है लेकिन अगर आप चाहते हो कि अच्छे सब तो जो मैं फाइनल शॉट की वीडियो बना रहा हूं एक घंटे की एक वीडियो उसको आज जहूर त्यार करो और जो आपको प्रैक्टिस एट और मोस्ट इंपोर्टेंग कोश्चन मिलेंगे उनको त्यार करो ठीक है तो आई होप आपको यह कोश्चन पसंद है अगर आप चाहते हो इसके सभी कोश्चन का नेक्स वीडियो में डिसकेस करो तो इस वीडियो पर पांसो लाइक कल तक आते तो मैं उस पर वीडियो बना दोंगा इन सभी कोश्चन का आंसर का ठीक है और अगर आप चाहते हो कि यह चार वीडियो तो आएंगे ही तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब पर लो अगर वीडियो पसंदे लाइक करो अगर क्रेस को जोइन करना है तो इस वाटसप नंबर पर कॉंटेट कर सकते हैं तो आज के लिए इतना है मिलते हैं शुड़ो में तक तक के लिए जया हीं जया है भार हेलो वैलकम अगर अब तक यूटूब क सबसे नंबर वन चैनल सुभम क्लासेस का आपने क्रेस कोर्स नहीं जोइन किया है तो जरूर जोइन करें इसमें आपको सभी विशियो के नोट्स, वीडियो, इंपोर्टन कोश्चन, लास्ट येर पेपर और बचे हुए महिने में आप किस तरीके से सभी विशियो के तयार करें सब कुछ पताया जाएगा तो जाइन करने के लिए दिए गया वाट्स अप पर कॉंटेट करें थैंक्यू सो माइट